बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार, जय हिंद साथियों। मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Indian Polity की इस वीडियो श्रृंखला में। सबसे पहले साथियों, भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित ये जो वीडियो श्रृंखला हमने प्रारंभ की है, इसके प्रत्येक टॉपिक का पीडीएफ पाने के लिए साथियों आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करें, WhatsApp Group को ज्वाइन करें और इस तरह का जो स्टडी मटेरियल हम Indian Polity का जो दे रहे हैं उसका सही तरीके से सदुपयोग करें। आपके एग्जाम में, चाहे आप किसी भी प्रकार का एग्जाम जिसकी आप तैयारी कर रहे हो, उसके सिलेबस में अगर Indian Polity है, भारत का संविधान है, तो साथियों ये जो क्लासें हमारी जो वीडियो श्रृंखला है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है, क्योंकि साथियों इसमें आपके एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए प्रत्येक टॉपिक को अच्छे से कवर किया गया है। और साथ ही दोस्तों ये जितनी भी पुस्तक आप देख पा रहे हो, इनमें से भी अगर आपको किसी पुस्तक का पीडीएफ चाहिए तो आप इन पुस्तक का वीडियो मिलेगा आपको कहाँ पर, हमारी प्लेलिस्ट में बुक रिव्यू के नाम से, तो उनको ज़रूर आप देख लीजिए ताकि आपको, अब मैं तो अभी वर्तमान समय में polity की श्रृंखला प्रारंभ कर रखी है और जब तक polity कंप्लीट नहीं होगी तब तक साथियों दूसरा सब्जेक्ट हम बीच में नहीं पढ़ाएंगे, क्योंकि polity सबसे पहले इसको कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको इनमें से किसी दूसरे सब्जेक्ट की पुस्तक का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, बुक रिव्यू को देखिए और वहाँ से आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि हमें कौन सी चाहिए। अब साथियों इससे पहले आशा करता हूँ Indian Polity से संबंधित हमने जितने भी वीडियो बनाए हैं उन सब वीडियो को आपने देखा होगा। अगर इन वीडियो को नहीं देखा तो साथियों आप ज़रूर देख लीजिए और इनके नोट्स जो हमने आपको पीडीएफ के रूप में उपलब्ध कराए हैं उनको आप रिवीजन ज़रूर कीजिएगा। आज साथियों इससे पहले हमने संवैधानिक पृष्ठभूमि हो, चाहे रेगुलेटिंग एक्ट 1773 का हो, पिट्स इंडिया एक्ट जो 1784 का वो हो, इनसे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको इससे पहले के जो वीडियो है उनमें मिल चुकी है। और पीडीएफ जिस जिसको अब तक नहीं मिली है वो ज़रूर कमेंट करके बताइए कि किन किन को नहीं मिली है। आज हम जो जानकारी लेने वाले हैं साथियों, भारतीय राजव्यवस्था का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है 1786 का अधिनियम। अब साथियों 1786 का अधिनियम एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण साबित होगा वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी जो कि गवर्नर जनरल को मुख्य सेनापति की शक्तियां मिल गई इसी अधिनियम के द्वारा, जो एक्ट था 1786 का, इसके द्वारा। सबसे पहले साथियों आपको मैं बताना चाहता हूं कि वर्तमान समय में तीनों सेनाओं का जो सर्वोच्च कमांडर है कौन है, कमेंट करके बताइए अगर आपको पता है तो। अगर पता नहीं है तो साथियों घबराने की जरूरत नहीं है, प्रत्येक जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत मिल जाएगी। तो यहाँ पर साथियों जो गवर्नर जनरल था उसको मुख्य सेनापति की शक्तियां मिल गई कहाँ पर, भारत में। और विशेष परिस्थितियों में जो गवर्नर जनरल है उसको स्वयं निर्णय लेने का अधिकार दिया गया। ये साथियों काफी महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ था। 1786 का जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट आया था कब, 1781 में, और ये एक्ट किस में है, 1786 में प्रावधान। और इससे पहले साथियों ये जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट है, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट है, और इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। ये जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हो, चार्टर एक्ट हो चाहे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट हो, इन सबसे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। अब साथियों सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर एक्ट है उसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम ले लेते हैं कि सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर एक्ट है ये हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है और इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए थे। सबसे पहले साथियों आप देखिए सत्रह सौ तिहत्तर में आया था रेगुलेटिंग एक्ट, उसके 20 साल बाद यानी सत्रह सौ तिरानवे में क्या हुआ, ये आया आपका चार्टर एक्ट जिसे कहते हैं हम सत्रह सौ तिरानवे में, तिहत्तर के बाद में तिरानवे में। और इससे पहले भी साथियों बीच में एक्ट ऑफ सेटलमेंट है या फिर इंडिया एक्ट है, बहुत सारे भी आते रहे हैं, उनसे संबंधित भी जानकारी आपको होनी चाहिए। और कंपनी के व्यापार के जो अधिकार थे, जो कंपनी ने ईस्ट इंडिया कंपनी जो बनाई गई थी साथियों, उसको क्या है, एक ब्रिटेन की महारानी से एक अधिकार प्राप्त हो गया, विशेष अधिकार। वो क्या था साथियों कि ईस्ट इंडिया कंपनी के सिवाय दूसरी कोई भी कंपनी भारत में आकर के व्यापार नहीं कर सकती थी। ऐसा एक अधिकार प्राप्त था सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी को, जिस कंपनी को हम ईस्ट इंडिया कंपनी कहते हैं। और इस अधिकार को साथियों सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद में 20 साल के लिए और बढ़ा दिया गया। तो यहाँ पर कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया। साथियों कंपनी के नियंत्रण वाले जो अधिकारी थे उन अधिकारियों का वेतन देने का जो भार है किस पर आ गया, भारतीय कोष से दिया जाने लगा। अब साथियों यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए मिल गई कि भारतीय कोष से इनको क्या है, वेतन देने का निर्णय यहाँ पर लिया गया। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे गवर्नर जनरल जो था मद्रास तथा बम्बई की जो प्रेसिडेंसियां थी उनका अधिकार भी स्पष्ट कर दिया गया। यानी जो बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसी है उनके जो गवर्नर जनरल के अधिकार थे उन अधिकारों को स्पष्ट कर दिया गया कि आपके क्या-क्या अधिकार हैं। तो ये साथियों इनसे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी Indian Polity की है। और ये है साथियों सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट जो कंपनी को कुछ यहाँ पर क्या है जो भी प्रावधान कंपनी के लिए किए गए हैं वो पूरे यहाँ पर आप देख सकते हो कि 20 साल के लिए ये इनका और बढ़ा दिया गया है। और अब देखते हैं साथियों यहाँ पर 1813 का चार्टर एक्ट। अब साथियों 1813 के चार्टर एक्ट में भी कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रावधान है जिन्हें हमें एग्जाम की दृष्टि से पढ़ना चाहिए, रिवीजन करना चाहिए। तो इसमें सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए ईसाई जो मिशनरियां है उनको क्या है भारत में आकर धार्मिक सुविधाओं की मांग और कंपनी के एकाधिकार को समाप्त करने और लॉर्ड वेलेजली को भारत में आक्रामक जो नीति थी तथा कंपनी का जो दयनीय आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए क्या किया, 1813 में चार्टर एक्ट ब्रिटिश संसद में पारित किया गया था। तो यहाँ पर साथियों क्या था, ईसाई मिशनरी जो थी उन्होंने क्या किया, उनके द्वारा भारत में धार्मिक सुविधाओं की मांग की जाने लगी और कंपनी का जो एकाधिकार है या उनकी जो मोनोपोली थी उनको समाप्त करने और वेलेजली को क्या है भारत में जो आक्रामक नीति उनकी थी उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सुधार करने के लिए 1813 में क्या है चार्टर एक्ट ब्रिटिश संसद में पारित किया गया। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इसके कुछ प्रमुख प्रावधान हम देख लेते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले साथियों यहाँ पर आप देखेंगे कि लॉर्ड वेलेजली का जो इतिहास है वो भी आपको यहाँ पर पढ़ने के लिए मिलेगा और उसको हम यहाँ पर बता देते हैं संक्षिप्त में, क्योंकि वेलेजली से संबंधित अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो लॉर्ड वेलेजली साथियों सत्रह सौ अट्ठानवे से 1805 ईस्वी तक भारत का गवर्नर जनरल। तो साथियों यहाँ पर हमने देख लिया सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर 1805 ईस्वी तक भारत के गवर्नर जनरल कौन रहे थे, लॉर्ड वेलेजली रहे थे। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सर जॉन शोर के हस्तक्षेपवादी युग के बाद लॉर्ड वेलेजली भारत के गवर्नर जनरल बने थे।
जो अपनी सहायक संधि प्रणाली के कारण प्रसिद्ध हुए थे। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि उन्होंने भारत में अंग्रेज साम्राज्य के विस्तार को अपना लक्ष्य बनाया था। किसने? वेलेजली ने। हालांकि साथियों सहायक संधि का प्रयोग भारत में वेलेजली से पूर्व डुप्ले जो थे उनके द्वारा भी किया गया था। तो ये साथियों आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। उसके बाद में साथियों यहाँ पर देखते हैं हम कंपनी के जो भागीदारी थे उन भागीदारों को भारतीय राजस्व से दस दशमलव पाँच प्रतिशत लाभांश दिए जाने की व्यवस्था की गई। यानी कंपनी के जो भागीदार लोग थे उनको भारतीय राजस्व जो था उसका दस दशमलव पाँच प्रतिशत लाभ के रूप में दिया जाएगा, ऐसी व्यवस्था की गई। और उसके बाद में साथियों सेकंड में आप देखेंगे तो कंपनी को अगले 20 वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दे दिया गया। ये पक्का कर दिया गया कि इससे इन प्रदेशों का क्राउन के प्रभुत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो ये साथियों इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। अब साथियों यहाँ पर हम जानकारी लेते हैं कंपनी का जो भारतीय व्यापार है उस पर एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। अब साथियों जो कंपनी की मोनोपोली थी उसको समाप्त कर दिया गया, यानी उसका एकाधिकार नहीं रहेगा। अब दूसरी भी कंपनियां भारत में आकर अपना व्यापार कर सकती है। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इसके बावजूद यहाँ पर क्या किया जाता है साथियों, चीन से व्यापार। अब चीन से कंपनी व्यापार कर सकती है और चाय का जो व्यापार है उस पर एकाधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी का वैसा ही बना रहेगा जैसा पहले से बना हुआ था। बाकी भारत में दूसरे जो एकाधिकार थे उसमें उनके एकाधिकार को समाप्त कर दिया जाता है। तो ये साथियों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी थी। अब आगे जब हम जानकारी लेते हैं साथियों तो ईसाई धर्म प्रचारकों को भारत में धर्म प्रचार के लिए आने की सुविधा प्राप्त हो गई। अब साथियों यहाँ से एक बहुत ही बड़ा परिवर्तन होता है कि भारत में ईसाई धर्म के प्रचारक जो थे उनको भारत में आकर के अपने धर्म के प्रचार करने के लिए सुविधा प्राप्त हो गई। और वहीं से क्या हुआ साथियों, भारत में ईसाई धर्म का प्रचार शुरू हो जाता है। लेकिन इसके लिए पूर्व अनुमति बहुत जरूरी थी। अब कोई भी आएगा यहाँ पर धर्म का प्रचार करने के लिए तो यहाँ पर क्या है, उससे पहले यहाँ आने के पहले क्या है, ब्रिटिश संसद के द्वारा पहले से अनुमति लेना अनिवार्य कर दिया गया। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे तो इस एक्ट के तहत पहली बार भारतीयों को शिक्षा के लिए एक लाख रुपए की राशि देने की व्यवस्था की गई, जो कि एक मजाक से ज़्यादा कुछ नहीं था। क्योंकि साथियों आप खुद बताइए, एक लाख रुपए का फंड भारतीय शिक्षा के रूप में अगर भारतीयों को देने का प्रावधान किया गया तो ये एक बहुत ही छोटा सा मामूली सा कदम था। और ये क्या है, ऐसे फंडिंग से कोई ज़्यादा शिक्षित या फिर शिक्षा में कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन आने वाला नहीं था। लेकिन ये ज़रूर है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया कि भारतीय शिक्षा में सबसे पहले एक लाख रुपए की राशि देने की व्यवस्था किस एक्ट के द्वारा की गई थी, तो ये आपकी सेहत पर इसका ज़रूर असर होगा। क्योंकि अगर आपने अच्छे से इसको पढ़ा है तो आपका क्वेश्चन सही होगा। जब क्वेश्चन सही होगा तो आप एग्जाम में सफलता प्राप्त करेंगे और उसका प्रभाव आप पर ज़रूर होगा। इसलिए साथियों आपको क्या है, इस प्रकार के प्रत्येक टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है, रिवीजन करना है। और अगर साथियों वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए। और बाकी साथियों आपके कोई भी सुझाव है, आपके मन में किसी भी प्रकार के विचार आ रहे हैं कि आपको Indian Polity की जगह दूसरे सब्जेक्ट का भी वीडियो देखना है, या फिर हमारे प्लेलिस्ट के जितने भी वीडियो आपने देखे हैं उनमें से अगर किसी भी वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel से जुड़ें और व्हाट्सएप करें। और मिलते हैं साथियों एक नई उम्मीद और नए जोश के साथ अगले वीडियो में फिर से। तब तक धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।